भाइयों नमस्कार। भाइयों ये कोसा तेरह दो सौ पैंतीस का पौधा गन्ना है और जैसे किसान भाई कहते हैं कि बिल्कुल मरा मरा सा चल रहा है पैंतीस और पीला हो रहा है और ग्रोथ नहीं कर पा रहा, तो भाइयों सेम वही कंडीशन है। ये देखिए पीला पीला भी हो रहा है और ये ग्रोथ भी इतनी अच्छी तरीके से नहीं कर पा रहे जितनी करनी चाहिए। लेकिन रोग कोई नहीं है, टॉप बोरर वगैरह या कोई फंगस भाइयों इसमें कुछ नहीं है, लेकिन थोड़ा सा भाइयों एक्स्ट्रा डोज माँगता है शुरुआत में, शुरू के दो खाद थोड़े से अच्छे माँगता है। तो मैं दिखाऊंगा कि आज इसमें किसान भाई क्या डालना है। देखिए जैसे आप बता रहे हो ना कि बिल्कुल ही ग्रोथ रुक रुक कर चल रही है, ये देखिए, और पीला पीला सा होकर चल रहा है। तो इस चीज़ को कमेंट में ज़रूर बताएं कि क्या आपका खेत भी पैंतीस का ऐसे ही चल रहा है क्या। ये देखिए, लेकिन ट्रिलिंग अच्छी है, जमाव बहुत शानदार है, ये देखिए। तो भाइयों इसमें एक तो यूरिया खाद डल लिया है और इसमें डल लिया है गन्ना स्पेशल। कोई भी कीटनाशक फंगिसाइड कुछ नहीं डल लिया है। जैसे आप देख रहे हैं कि आपको लग रहा होगा कि इसमें रोग है या कोई कीटों का अटैक है, तो भाइयों इस इसमें कोई दवाई नहीं लग रही, कोई कीटनाशक या फंगिसाइड नहीं लग रहा और इसमें सिर्फ गन्ना स्पेशल और यूरिया लग रहा है इस पानी पे। और मैं दिखाऊंगा कि गन्ना स्पेशल कौन सा लग रहा है। दूसरी बात, मैं ये भी दिखाऊंगा इस खेत का एक हफ्ते बाद या दस दिन बाद कि इसमें गन्ना स्पेशल और यूरिया का कैसा रिजल्ट आया, क्योंकि आपको लगेगा कि कीटनाशक लगाना चाहिए इसमें, तो भैया कीटनाशक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपके खेत में नीचे से ज़मीन में दीमक या गिंडार है तो भाइयों आप लगा सकते हैं, या तो थायो लगा सकते हैं या डेंटोटसू। डेंटोटसू के ज़्यादा रिजल्ट बढ़िया मिलेंगे आपको। लेकिन अगर आपके खेत में दीमक की गिंडार नहीं है तो भाइयों कोई दिक्कत नहीं है, कोई कीटनाशक फंगिसाइड लगाने की ज़रूरत नहीं है। कोसा तेरह दो सौ पैंतीस में आपका गन्ना सिर्फ इन्हीं चीज़ों से बढ़िया चलेगा। लेकिन आपको क्या काम करना है, मैंने एक पहले वीडियो बनाई है, उसमें आपको यूरिया भाइयों एक एकड़ में डेढ़ बैग तो ज़रूरी लेना है। अगर दो बैग भी लगा देंगे ना शुरुआत में ही, तो भाइयों तभी आपका खेत बढ़िया चलेगा, बिल्कुल जेड ब्लैक हो जाएगा यूरिया से ही। और अगर आपने उसमें गन्ना स्पेशल लगा दिया तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आएगा। तो भाइयों गन्ना स्पेशल दिखाऊंगा मैं आपको अभी कि कौन सा गन्ना स्पेशल है, कि सभी किसान ज़्यादातर पूछते हैं कि कौन सा गन्ना स्पेशल लगाते हैं आप। तो भाइयों ये है मल्टीप्लेक्स का शुगर केन स्पेशल, ये देखिए मल्टी माइक्रोन्यूट्रिएंट फर्टिलाइज़र है इसमें, और 10 किलोग्राम वेट है एक एकड़ के लिए। ये देखिए, भाइयों, बहुत बढ़िया रिजल्ट इसके आते हैं। मैं भी कई बार लगा चुका हूँ और जैसे किसान भाइयों के कमेंट आते हैं कि कैसा, कौन सा गन्ना स्पेशल लगाना चाहिए तो कुछ किसान भाई मल्टीप्लेक्स का गन्ना स्पेशल लगाते हैं। आपके यहाँ पर जोन से भी मिले, आप उसे भी लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन माइक्रोन्यूट्रेंट ज़्यादातर सभी होने चाहिए उसमें। और भाइयों, कुछ एक किसान भाई पूछ रहे थे कि क्या रेट है तो भाइयों ये आपको साढ़े सात सौ से आठ सौ रुपये तक मिल जाएगा और आठ सौ से ज़्यादा भी मिल सकता है। लगभग आठ सौ रुपये के आसपास आपको मिलेगा दस किलोग्राम का बैग एक एकड़ के लिए। इतनी डोज आपको ज़रूर ही लगानी है गन्ना स्पेशल की और यूरिया। भाइयों, अगर आप गन्ना स्पेशल और यूरिया मिलाकर अपने खेत में लगाएंगे तो बहुत बढ़िया रिजल्ट आपके कोसा तेरह दो सौ पैंतीस में देखने को मिलेंगे। आप कोई सी वैरायटी में लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे गन्ना स्पेशल और यूरिया के। तेरह दो सौ पैंतीस में यही है कि इसमें टॉप बोरर वगैरह नहीं आता तो इसलिए इसमें ज़्यादा कीटनाशक की ज़रूरत नहीं होती। और इसमें अगर भाइयों आप पहली ड्रंचिंग कोराजन की कर देंगे ना तो उसका रिजल्ट भी बहुत बेस्ट मिलता है। जितनी भी नई वैरायटियाँ हैं उसमें कोराजन बहुत बढ़िया रिजल्ट लाती है। आप जैसे आप ये यूरिया और गन्ना स्पेशल डल लिया है तो भाइयों इससे अगले पानी पर अगर आप कोराजन लगा दोगे तो इसमें बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा तेरह दो सौ पैंतीस में। अगर आपका तेरह दो सौ पैंतीस इस तरह का हो रहा है तो भैया आप गन्ना स्पेशल और यूरिया लगाएं। यूरिया की मात्रा मैंने आपको बताई दी है, डेढ़ से दो बैग एक एकड़ में लगाओगे ना, एक पानी पर लगा दो बस शुरू वाले पे, तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। और जो माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी है वो गन्ना स्पेशल पूर्ति कर देगा और इसमें कोई कीटनाशक लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहो तो लगा सकते हो, लेकिन ज़्यादा खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए इस खेत में किसान भाई गन्ना स्पेशल और यूरिया लगा रहे हैं। इसका रिजल्ट मैं आपको दिखाऊंगा आठ दिन बाद कि कैसा रिजल्ट इसका आया। खेत आपको लगी रहा देखने में कैसा लग रहा, पीला पीला सोखा चल रहा है और ग्रोथ भी नहीं कर पा रहा। तो आठ दिन बाद मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो में कि कैसा रिजल्ट इस खाद का आया। तो भाइयों अगर आप गन्ना स्पेशल और यूरिया लगाते हैं तेरह दो सौ पैंतीस में, या फिर कौन सी दवाई आपने लगाई जिससे ग्रोथ अच्छी हुई, तो कमेंट में ज़रूर बताएं। और क्या-क्या आप लगाते हैं तेरह दो सौ पैंतीस में जिससे कि ग्रोथ नहीं हुई, ये भी ज़रूर बताएं। तो भाइयों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद, नमस्कार।